सबको जैमसी की परमेश्वर के नाम की महिमा हो आज हम देखेंगे बजन सहीता 47 सरवच राजा तो आजी शुरू करते हैं बजन सहीता उसका 47 अध्याए हे देश के सब लोगो तालियां बजाओ उचे सवच से परमेश्वर के लिए जैजै कार करो तो यहां पर जो इस बजन सहीता का लेख गया है वो देश देश के समाज्वर लोगों से कह रहा है कि वो तालियां बजाएं तालियां मतलब आनंद से बरपूर होना तालियां कब बजाते हैं जब हम आनंद से बरपूर होते हैं और उंचे सवर से परमेश्वर की जैजेकार करो लेखा कहता है कि तालिया बजाते हुए बड़ी खुशी और हरसो उलास के साथ आपके जो अंदर है जो आनन्द है उसको बाहर निकालो और जब अंदर का आनन्द बाहर पर कट होगा तो इंशान तालिया बजाता है खुशी क अर दूसरी अएता में बाताती है क्योंकि यहवा परंपर्धान और भैय योग्यह पर्म patan मतलब जो परदान है जो उंचे पदवाले हैं जैसे मुख्यमंत्री परदानमंत्री राष्ट्ति उन से भी बड़ा है उनका भी परमेश्वर है और भैयोग्यह एक ऐसा पर मेसवर है जिसका भेमान चाहिए जिसका अधर्माण समान करना चाहिए वह सारी बिर्थुई के उपर महराज है बोष है समसे पर वबॉष इस दुनिया का परमेश्वर है यहा परमेश्वर है तीसरी आयत में लिखा है वह देश देश के लोगों को हमारे समुख नीचा करता है और पूरे देश के जो लोग है उसको हमारे कदमों तेले ले आता है हमारे समुख उनको नीचा करता है और जाती जाती को हमारे पाउंक नीचे कर देत कि और जितनी यां उन सब को हमारे नीचे पाउं के नीचे कर देए इतना शरक्तिसाली है अरफ्ताथ जब प्रवेशवरह हमारे साथ होता है तो हमें किसी भी परभल से परभल जाती से और परभल वेक्ति से डरने की जीरूरत नहीं है क्योंकि हमारा परवेश्वर सबसे पल्षाली सबसे शक्ति शाली है और वो हमको ऊपर उठाने के लिए अर्थात बाकि लोगों से उचा रखने के लिए हर समभाव हर समय हमारी साहता करने के लिए ततपर रहता है तयार रहता है छोतीय आइत में लिखा है हमारे लिए उत्तम भाग चुलेगा जो उसके पीरिय याखुब की गंड के कारण है और परमिसर है वो हमारे लिए कोई लो ग्हाल्टी की चीजें वो नहीं खंड़ीता बलकि जो उच्छ क्वाल्टी की चीज़े हैं वो हमें देता है जो भी हमें चाहिए वो उच्छ क्वाल्टी का हाई गरेड़ का देता है किसी को मुबाइल चाहिए तो नॉर्मल मुबाइल प्रीज लेता है लेकिन जो कोई बड़ा बैखती है वो कहेगे नहीं भाई नॉर्मल मुबाइल नहीं मैं तो एपल का मुबाइल दूँगा इसी परकार से हमारा परमेश्वरी हमारे लिए क्वाल्टिक प्रडक्ट है वो लगवा नर्शिंग के स्वत्र के साथ उपर गया है परमेश्वर का भजनगाउ भजनगाउ हमारे महराज का बहज है यहां पर लिखन कने हैं जैसे कि पहली आएत में ही बता दिया था इतल्या बजाते हुए जैजयकार के साथ है वो परमेश्वर के समुख आओ और जैजेकार के साथ परमेश्वर के साथ आओ पांसवी आयत में भी यह लिखा है और यहां पर एक चीज और जोड़ देगी है कि यहवा परमेश्वर है वो नरसिंगे के सबत के साथ उपर गया है परमेश्वर का भजन गाओ और भजन गाओ और भजन गाओ और भजन गाओ अर्थात परमेश्वर में रम जाओ मगन हो जाओ बस यही है वो पांचमी और छटी आयत में लिखा गया है साथ में आयत में लिखा है क्योंकि परमेश्वर सारी पिर्थवी का महराज है समझ बूज़ कर बुद्धी से भजन गाऊ भजन गाने का एक सबसे बड़ा कारण ये भी है भजन गाना मतलब परमेश्वर की स्तूदी आरादना करना परमेश्वर के उन उपकारों को याद करना हमें परमेश्वर को ये बताना कि हम उसको भूल नहीं गए है और उसके बढ़ती हम पूर्ण रूप से समर्पित है यहीं बताने के लिए परमेश्वर का भजन गाया जाता है और यहां पर मिलेकर कहते हैं कि परिसाफधानी के साथ है वो भजन गाओ और समझ बूज के साथ है वो भजन गाओ लेकिन भजन गाओ इस जो 47 माध्याय है इसके अंदर विसेश रूप से भजन गाने के उपर पूरण रूप से चोड़ दिया गया है आठ्वी आयत पढ़ते हैं परमेश्वर जाती जाती पर राजे करता है परमेश्वर अपने पवितर शिंगासन पर विराजवान है आठवी आयत में बताया गया कि परमेश्वर है वो अपने पवित्र सिंगासन पर विराजवान है और अपने पवित्र सिंगासन पर रहते वे पूरी दुनिया के उपर है वो शासन चलता है उसका राज चलता है और नोवी आयत में लिखा है राजे राजे के सामन्त अपराहम के परमेश्वर की परजा होने के लिए इकठे हुई हैं क्यूंकि पिर्थवी की डाले परमेश्वर के वसमे है पहतो सिरोमणी है सिरोमणी मतलब सबसे उपर की सब लोग है वो सिरोमणी है सबसे उपर है और राजे कोई भी हो और धरम कोई भी हो जाती कोई भी हो देश कोई भी हो लेकिन हर जगे परमेश्वर का ही सासन चलता है एक एकजेंपल देता हूँ कोई गाउं है सबसे चोटा पद उसके अंदर पंस का होता है फिर उसके अंदर सरपंच होता है बलोग समीती होती है जिला धैक्स होता है और फिर किसी उसके बाद हम तैसील होती है फिर जिला होता है उसके अंदर deputy communist neural होता है जिले के भेवाद भीर-राजे होते हैं और राजे के बाद समस्त देश भारत होता है तो इतना कुछ होते हुए भी लोकल से लेकर नैसन तक होते हुए भी जो भारत के अंदर जो सासन चलता है, वो परधान मंतरी का चलता है और परधान मंत्री के इलावा भी उसके उपर राष्टपती के साइन होते हैं अरधात राष्टपती का सासन चलता है परधान मंत्री का सासन चलता है अलांकि लेकिन नाम है वो राष्टपती का हर कारूंट लिखा जाता है चाहिए कितना भी सकती साली हो इन सब के ओपर जो algorithm का चलता है और वो जो कहेंगे उन्ही का जो फैसला है वो अद्दिम होगा और सब के मानने के लिए जरूरी है हर कोई इसको मानने के लिए बाते है इसी परकार से देश चाहिए कोई भी हो राज्य कोई भी हो जो सर्वोच सासन चलता है वो परमेश्वर का ही चलता है वो अदर्श है वो देखने में नहीं आता है फोर एक एक जैम्पल देता हूं हम एक कमरे में एसी लगवाते हैं तो उसे एक एसी का बिल जब आता है तो उसको देखकर यह मुँआ था पिट लेते हैं तो यार तीन जारा आगया पांच जारा रुपए आगया जब कि जब जुलाई जून मैं का जो उच्यर्वा सब्सक्यां पर अठाहें कि आपणाबन तक के लिए पूरा आश्मान है जहां और देंडी देश के अंदर है और यहां 많이 से बार्पभाय कीवजए से तो जो जो पूर्ण संसार को संपूर्ण देश को जो सेंट्रल एसी बना सकता है इतना पावरफुल है वो परमेश्वर तो इसी सी आइडिया आप लगा सकते हैं कि वो कितना बल सालिह किसी भी देश कोई प्रदान मंत्री इस प्रगार की काम नहीं कर सकता वह वह अपने कमरे को अपने किसी बना सकता है लेकिन पूरी दुनिया को नहीं तो आज की इस वीडियो में वसीत नहीं अगले अधिया में हम देखेंगे वजन सहीता 48 अर्थाथ परमेश्वर का नगर सियोन इन वचनों की दोरा आपको आसेस मिले बरकत मिले सब को जैम सी की